हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम क्लास एट के सेकंड चैप्टर की प्रश्नावली 2.1 करेंगे। इस प्रश्नावली में 12 क्वेश्चंस हैं और इन सभी क्वेश्चंस को हम इस वीडियो में करेंगे। तो शुरू करते हैं। तो हमने बेसिकली यहाँ पर करना क्या है, x का मान ज्ञात करना है हर एक क्वेश्चन में हमें, यानी इन समीकरणों को हमें हल करना है। तो चलिए पहला क्वेश्चन जो है x minus two is equal to seven, तो इसको कैसे करेंगे? तो देखो, इन समीकरणों को हल करने का ये मतलब होता है कि हमें x को अकेला बनाना है, यानी x के साथ जो भी होगा वो हमें यहाँ से हटाकर दूसरी ओर लेकर जाना है। दूसरी ओर का मतलब ये है कि ये है बायां पक्ष और ये है दायां पक्ष, तो हमें बाएं पक्ष में x को अकेला करना है और उसके साथ जो भी होगा उसको दाएं पक्ष में लेके जाना है। तो कैसे करेंगे? तो सब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये टू इसके साथ x के साथ माइनस में है। अब यहाँ पर इसको करने के दो तरीके आपने देखे होंगे। पहला तरीका ये है कि देखो ये टू एक्स के साथ माइनस में, यानी ये माइनस टू है, तो इस माइनस टू को काटने के लिए हम प्लस टू कर देंगे दोनों साइड, और हम यहाँ पर लिख देंगे दोनों पक्षों में दो जोड़ने पर। इससे क्या होगा कि प्लस टू और माइनस टू कट जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा x बराबर और साथ में दो को प्लस करेंगे तो नाइन आएगा और ये हमारा आंसर है। एक तो इस तरीके से करते हैं स्टूडेंट्स। दूसरा तरीका क्या है देखो, क्वेश्चन है x minus two बराबर सात, तो यहाँ पर x के साथ जो भी है वो हमें यहाँ से हटाकर दूसरी ओर लेकर जाना है। तो टू को हम दूसरी ओर लेकर जाएंगे तो टू का आगे चिन्ह क्या है, ये माइनस है। तो जब भी हम पक्षांतरण करते हैं, दूसरी ओर लेकर जाते हैं, तो माइनस का प्लस हो जाता है, प्लस का माइनस हो जाता है। तो इससे क्या होगा कि x बराबर, देखो x अपनी जगह पर है, सात अपनी जगह पर है। अपनी जगह का मतलब यह है कि x पहले भी बाएं पक्ष में था, अब भी बाएं पक्ष में है, सात पहले भी दाएं पक्ष में था, अब भी दाएं पक्ष में है। लेकिन जो दो है वो पहले बाएं पक्ष में था, अब हम उसको दाएं पक्ष पर लेके जा रहे हैं। लेफ्ट हैंड साइड में था, राइट हैंड साइड में लेके जा रहे हैं। तो ये जो दो है वो माइनस था, अब यहाँ प्लस हो जाएगा और यहाँ पर हम लिखेंगे कि माइनस दो का पक्षांतरण करने पर, और हम इस तरह से ये चिन्ह हम लगा सकते हैं। हो सकता है कि आपके टीचर आपको कहे कि यहाँ पर लिखो या, और या फिर हम यहाँ पर लिख देते हैं और, लेकिन या तो यहाँ पर या लिखो और या फिर ये वाला चिन्ह लगा दो, दोनों का एक ही मतलब है।
तो x हो जाएगा सात और दो हम प्लस करेंगे तो नाइन आ जाएगा, ये हमारा आंसर है। अब दोनों में से आप कोई भी अप्लाई करते हैं, लेकिन मुझे ये लगता है कि आपको ये वाला फॉलो करना चाहिए, पक्षांतरण करके हमें मान को ज्ञात करना चाहिए। तो आगे जो हम क्वेश्चंस करेंगे उनमें हम पक्षांतरण करके मान ज्ञात करेंगे, ठीक है। वैसे दोनों ही सिंपल तरीके हैं, आप समझ गए होंगे। चलिए अब सेकंड क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में हमें यहाँ पर y का मान ज्ञात करना है, तो कैसे करेंगे? तो यहाँ पर देखो y बाएं पक्ष में है, हमें उसे अकेला करना है। अकेले करने का मतलब यह है कि y के साथ ये प्लस थ्री है, हमें इसे दूसरी ओर लेकर जाना है। तो कैसे जाएगा? देखो y अपनी जगह पे है और ये दस अपनी जगह पर है, हमने इनको डिस्टर्ब नहीं किया। जो थ्री है वो यहाँ प्लस थ्री है, यानी तीन का जो चिन्ह है वो प्लस का है, है ना। थ्री के आगे क्या चिन्ह लगा हुआ है? प्लस लगा हुआ है, तो ये थ्री है प्लस का। हम इसे दूसरी ओर लेकर जाएंगे तो प्लस थ्री बन जाएगा माइनस थ्री, चिन्ह बदल जाता है बराबर की दूसरी ओर ले जाकर, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो प्लस माइनस बन जाता है, माइनस प्लस बन जाता है, जो गुणा में रहता है वो भाग में चला जाता है, जो भाग में रहता है वो गुणा में आ जाता है। ये होता है प्रोसेस। खैर यहाँ पर हम प्लस थ्री को दूसरी ओर लेकर आए तो हम यहाँ पर लिखेंगे क्या किया हमने कि थ्री का पक्षांतरण करने पर, पक्षांतरण करने का मतलब ये है कि एक पक्ष से दूसरी पक्ष में लेकर हम चले जा चुके हैं, यानी थ्री पहले बाएं पक्ष में था, अब वो दाएं पक्ष में गया है, ठीक है। तो ये बाएं पक्ष और ये दाएं पक्ष इस तरह से, तो y आ जाएगा, यहाँ पर माइनस करेंगे सेवन और ये हमारा आंसर है, ठीक है। अब तीसरा क्वेश्चन करते हैं। तीसरे क्वेश्चन में पहले दो क्वेश्चन से थोड़ा अलग क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमें ज्ञात करना है, z हमें यहाँ पर ज्ञात करना है, ये दाएं पक्ष में है, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखो हम यहाँ पर बिल्कुल पलट देंगे। पलटने का मतलब ये है कि जो दाएं पक्ष में लिखा है उसको हम बाएं पक्ष में लिख देंगे, जो बाएं पक्ष में लिखा है उसको हम दाएं पक्ष में लिख देंगे। और ध्यान रखना हम पूरा उठा कर लेके आए हैं, बिल्कुल हमने पलट दिया है, तो इसमें चिन्ह बदलने की ज़रूरत नहीं है। आप ये मत समझना कि ये जो प्लस का है माइनस बन जाएगा, ऐसा नहीं, क्योंकि हमने पूरा ही पक्ष उठाकर रखा है, ये बिल्कुल उठाकर यहाँ पे रख दिया है और ये पूरा उठाकर यहाँ पे रख दिया है, तो इसीलिए यहाँ पर हमें चिन्ह बदलने की आवश्यकता नहीं है। चिन्ह हम तब बदलते हैं जब मान लो कि बाकी सब एक जैसा है और एक चीज़ को उठा के हम लेके जा रहे हैं दूसरी ओर, तब जाके हम चिन्ह बदलते हैं। लेकिन पूरा का पूरा अगर आपको बदलना हो तो इसमें चिन्ह बदलने की आवश्यकता नहीं होती, जो चिन्ह पहले से लगे होते हैं वही यहाँ पर आएंगे। दूसरा क्वेश्चन आप ये पूछ सकते हैं कि सर आपने किया क्यों ऐसा, आप क्यों क्यों इसको ऐसे लेके आए? तो देखो अक्सर हम हमें करना क्या चाहिए कि जो अज्ञात है यहाँ पर, जैसे z अज्ञात है क्योंकि इसका मान हमें ज्ञात करना है, जिसको हम चर कहते हैं, वेरिएबल, ये बाएं पक्ष में होना चाहिए।
और जो बाकी चीज़ें हैं वो दाएं पक्ष में जानी चाहिए, इसलिए क्योंकि ये जो अज्ञात है ये बाएं पक्ष में होना चाहिए, इसलिए मैंने इसको पलट कर लिखा है। ठीक है, बात समझ आ गई। अब जो z है ये क्या होगा, तो z अपनी जगह पर है और सिक्स भी अपनी जगह पर है। Z के साथ देखो हम करते क्या है, जो अज्ञात होता है उसको अकेला करना होता है। तो z के साथ ये टू प्लस में है, हम इस प्लस टू को दूसरी ओर लेकर जाएंगे, इसको हम दूसरी ओर लेकर जाएंगे तो ये प्लस टू बन जाएगा माइनस टू। यह क्या है हमने, तो दो का पक्षांतरण करने पर, और इस तरह से जो z है वो आ चुका है चार और ये हमारा आंसर है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में आप देखिए कि जो बाएं पक्ष है उसमें ये यहाँ पर x है और ये सब आप देख सकते हैं। X का हमें मान ज्ञात करना है, तो जैसे कि आप जानते हैं कि जिसका मान ज्ञात करना होता है उसको हमें अकेला करना होता है। इसका ये मतलब हुआ कि इसको हम यहाँ से दूसरी ओर लेकर जाएंगे। ठीक है, तो x अपनी जगह पर हमने लिखा और सत्रह बटे सात भी अपनी जगह पर लिखा है, इसलिए इनके चिन्ह नहीं बदलेंगे। फिर से मैं बता रहा हूँ, अपनी जगह का मतलब ये है कि x बाएं पक्ष में था, अभी भी बाएं पक्ष में है, और सत्रह बटे सात दाएं पक्ष में था, अभी भी दाएं पक्ष में है, तो इसलिए इनके चिन्ह नहीं बदले। अब इसको हम मैं यहाँ से यहाँ पर लेके जाऊँगा तो इसका चिन्ह बदलेगा। अब देखो ये यहाँ पर प्लस में है तो ये माइनस में आ जाएगा। अब देखो ये बात ढंग से सुनिए, प्लस में ये मत देखना, आप ये सोच रहे होंगे कि ये प्लस में है इसलिए माइनस आया, ऐसा नहीं है। चिन्ह हमेशा सामने आगे वाला होता है। तो तीन बटे सात के आगे यहाँ पर क्या चिन्ह है ये देखना होता है। तो अब आप कहेंगे कि सर यहाँ पे तो कुछ भी चिन्ह नहीं है, तो देखो जब कुछ भी चिन्ह नहीं होता है तो हम प्लस मानकर चलते हैं। अगर माइनस होगा तो वो लिखा होगा, लेकिन अगर प्लस होगा तो वो नहीं लिखा होगा, वो ऐसा ही यहाँ पर आपको मिलेगा। तो ये चिन्ह क्योंकि नहीं है तो इसको हम प्लस मान लेते हैं, और अब ये प्लस दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस होगा। अगर यहाँ पर मान लो कि ये होता तो फिर हमें यहाँ पर प्लस लिखना पड़ता। ठीक है, तो इसीलिए मेरा ये कहने का मतलब है कि इस पे नहीं फोकस करना है आपने, आपने फोकस करना है जिसका पक्षांतरण करोगे उसके आगे कौन सा चिन्ह लगा है। तो क्योंकि तीन बटे सात को हम दूसरी तरफ लेकर जा रहे हैं तो इसके आगे माइनस लगा है। ठीक है, सॉरी इसके आगे यहाँ पर कुछ नहीं लगा था तो इसलिए ये माइनस हुआ है, है ना। तो ये है सिचुएशन अभी की। तो x बराबर ये हुआ सात, सत्रह में से तीन गया है ना, जैसे भिन्नों को हम माइनस करते हैं। ये x अपनी जगह पर है, सत्रह में से तीन गया तो ये हुआ फोर्टीन बटे सात। आप जानते हैं सात दूने चौदह, आराम से दो बार कट जाएगा, तो ये दो आ चुका है और ये हमारा आंसर है।
तो यहाँ पर हमने तीन बटे सात का पक्षांतरण किया, वो लिख देंगे हम। तो तीन बटे सात का पक्षांतरण करने पर। अब हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पर आप देखेंगे कि x के साथ सिक्स गुणा में है, है ना। तो देखो, तो हम क्या करेंगे, x को अकेला करने के लिए हमें सिक्स हटाना है। सिक्स कैसे हटाएंगे? देखो जो सिक्स है वो x के साथ गुणा में है, तो अगर हम भाग दे दें सिक्स से तो कट जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि ये है सिक्स एक्स अपॉन सिक्स बराबर बारह अपॉन सिक्स, यानी दोनों पक्षों में हमने सिक्स से भाग दिया। इससे क्या होगा, इससे सिक्स से सिक्स कट जाएगा और x अकेला हो गया है, जो कि हमारा मकसद है, जो कि हमारा उद्देश्य है। दाएं पक्ष में देखेंगे छः दूने बारह, दो आ जाएगा। तो यहाँ पर किया क्या हमने, तो यहाँ पर हमने छः से दोनों पक्षों में भाग दिया, छः से दोनों पक्षों में भाग देने पर, और ये हमारा आंसर आ गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर है। अब यहाँ पर आप t के साथ पाँच को देख सकते हैं कि ये अपॉन में है, ये भाग में है, तो इसको हल कैसे करेंगे? तो क्योंकि ये नीचे है, अगर हम कुछ ऊपर लिख देंगे, यानी कुछ क्या, अगर हम पाँच ऊपर लिख देंगे तो पाँच से पाँच कट जाएगा। तो कहने का ये मतलब है कि अगर हम दोनों पक्षों में पाँच से गुणा कर दें तो t अकेला हो जाएगा, जो कि हमारा उद्देश्य है, क्योंकि पाँच ये नीचे है, पाँच ऊपर ही अगर हमने गुणा किया तो पाँच से पाँच कट जाएगा और t आ जाएगा दस पचे पचास। यहाँ पर हमने जो किया है वो लिखेंगे कि दोनों पक्षों में पाँच से गुणा करने पर, और ये हमारा आंसर आ चुका है। ठीक है, क्लियर। तो कहने का ये मतलब है कि अगर आप दोनों क्वेश्चंस को देखोगे, क्वेश्चन नंबर छः, पाँच और क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर पाँच में आप देखेंगे कि जो सिक्स गुणा में था उसको काटने के लिए हमने छः से भाग दिया दोनों पक्षों में। क्वेश्चन नंबर सिक्स अगर आप देखें तो इसमें पाँच जो है वो भाग में है, वो नीचे है, तो इसको काटने के लिए हम दोनों पक्षों में गुणा करेंगे पाँच से। तो ये करते हैं, ठीक है, इस तरह से हम x को अलग करते हैं या जिसका हमें मान ज्ञात करना होता है उसको अलग करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात आप देखिए, इसमें x के साथ दो अगर आप देखें तो ये गुणा में है और तीन अगर आप देखें तो ये भाग में है। तो हम एक एक करके इनको हटाएंगे। अब गुणा और भाग वाले में किसी को भी आप पहले हटाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम पहले नीचे से तीन को हटाएंगे। तो देखो क्या करेंगे हम यहाँ पर, दोनों पक्षों में तीन से गुणा कर देंगे तो तीन यहाँ से कट जाएगा। तो हम यहाँ पर ये लिखा है ऐसा, इधर हमने तीन से गुणा किया और दाएं पक्ष में भी हम तीन से गुणा करेंगे, ठीक है।
तो हमने यहाँ पर क्या किया, दोनों पक्षों में तीन से गुणा करने पर, तो इससे क्या होगा कि तीन से ये तीन तो कट गया, ये फ़ायदा हुआ गुणा करने का कि तीन नीचे से अब गायब हो गया है। तो ये हो जाएगा टू एक्स बराबर अट्ठारह तिया चौवन, ठीक है। और अब टू हटाना है हमने, पर याद है ना आपको उद्देश्य क्या है कि x को अकेला करना है, अज्ञात चीज़ को अकेली कर, अकेला करना है। तो यहाँ से टू अगर हम हटाएंगे तो दोनों पक्षों में हमें दो से भाग देना होगा, ये हमने दे दिया है। यहाँ पर हम लिखेंगे जो किया, दोनों पक्षों में दो से भाग देने पर, तो ये टू से यहाँ पे टू कट जाएगा, ये x आएगा, और दो से चौवन को भाग देंगे तो ये आ जाएगा सत्ताईस, और ये हमारा आंसर आ चुका है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट अगर आप देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर जो अज्ञात है वो दाएं पक्ष में है, तो या तो ये ऐसी ही अवस्था में इसको हल कर दो या हम पलट भी सकते हैं। अगर हम ऐसी ही अवस्था में इसको हल करें तो क्या होगा, देखो y के साथ वह एक दशमलव पाँच नीचे है, भाग में है, और कैसे हटेगा ये, अगर हम ऊपर गुणा कर दें एक दशमलव पाँच की तो ये कट जाएगा ना। तो ये ध्यान में रखना कि ये ऐसे हटेगा। तो हम क्या करेंगे, दोनों पक्षों में एक दशमलव पाँच से गुणा कर देंगे ये, और इससे ये आराम से यहाँ पर कट जाएगा और ये y आ जाएगा। और बाएं पक्ष में क्या है, इनका हम गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा सोलह पचे अस्सी का ज़ीरो हासिल आठ, सोलह कम सौ, ये टू, ये आ जाएगा टू पॉइंट फोर ज़ीरो इस तरह से, यानी ये हो जाएगा टू पॉइंट फोर बराबर y। और अब इसको पलट कर लिख दो, y ये है तो y बराबर टू पॉइंट फोर, ये हमारा आंसर है। ध्यान से समझिए इस बात को, आप ये मत समझना कि सर y को दाएं पक्ष से हम बाएं पक्ष में लेके आए तो इसका चिन्ह क्यों नहीं बदला। उसका कारण यह है कि हमने पूरा का पूरा पलट दिया है। जब पूरी की पूरी समीकरण आप पलट दें तो उस केस में हम चिन्ह नहीं बदलते हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पर पूरी समीकरण, सारा जो पहले दायां पक्ष था वो बायां पक्ष हो गया है, सारा बायां पक्ष अब दायां पक्ष हो गया है, तो इसलिए कोई चिन्ह यहाँ पर नहीं बदला है और हमारा आंसर ये आ चुका है। यहाँ पर जो हमने किया वो लिखेंगे एक दशमलव पाँच से दोनों पक्षों में गुणा करने पर। क्वेश्चन नंबर नाइन है seven x minus nine is equal to sixteen. तो यहाँ पर हमें x का मान ज्ञात करना है। तो देखो X को हमें अकेला करना है तो x के साथ एक तो ये सात है और एक ये माइनस नौ है, दोनों यहाँ से हटने चाहिए। पहले कौन हटेगा? तो ध्यान रखना हमेशा पहले हटता है जो प्लस या माइनस में लगा होता है, वो पहले हटता है इस तरह से, ठीक है? क्योंकि ये समझो कि ये एक अलग पद है और ये अलग पद है। तो यहाँ पर जो ये नाइन है पहले हटेगा और बाद में तब ये सात यहाँ से हटेगा। नाइन कैसे हटेगा? तो ये माइनस नाइन है, ये दूसरे पक्ष में जाएगा तो ये हो जाएगा सिक्सटीन प्लस नाइन, ठीक है? क्यों? क्योंकि ये माइनस में था और यहाँ जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि माइनस नाइन का दाएँ पक्ष में पक्षांतरण करने पर, तो यहाँ पर ये हो गया सात एक्स एज इट इज़ आएगा और ये जो माइनस नाइन है दूसरे पक्ष में गया, प्लस का नाइन हो गया और ये हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस है ना, सोलह और नौ होते हैं पच्चीस। और अब क्या है, अब ये सात हटेगा। सात कैसे हटेगा? देखो सात ऊपर गुणा में है, अगर हम दोनों पक्षों में भाग देंगे सात से तो ये सात कट जाएगा, तो सात से सात कट जाएगा और हमारा ये x का मान आ जाएगा पच्चीस बटे सात। ये हमारा आंसर है। और हमने यहाँ ऊपर क्या किया था, दोनों पक्षों में सात से भाग दिया हमने, ठीक है। और इस तरह से हमारा ये आंसर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, यहाँ पर हमें y का मान ज्ञात करना है। तो अब आप समझ गए होंगे कि करना क्या है। पहले माइनस एट का पक्षांतरण करेंगे, उसको दूसरी ओर लेकर जाएंगे और फिर यहाँ से फोर्टीन, क्योंकि चौदह गुणा में है, वो भाग हम दे देंगे, आंसर आ जाएगा। तो देखो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, फोर्टीन वाई अपनी जगह पर है, तेरह अपनी जगह पर है, लेकिन जो आठ है उसको हम यहाँ से यहाँ ले जाएंगे तो माइनस का आठ प्लस का आठ बन जाएगा। और ये लिखेंगे हम यहाँ पर कि माइनस आठ का दाएं पक्ष में पक्षांतरण करने पर, और ये हो जाएगा फोर्टीन वाई और ये प्लस करके आएगा इक्कीस, ठीक है। और अब ये फोर्टीन हमें यहाँ से हटाना है, तो कैसे हटेगा, दोनों पक्षों में हम फोर्टीन से भाग दे देंगे, क्योंकि ऊपर देखो ये ऊपर है ना, तो हम नीचे लिखेंगे, नीचे लिखने का मतलब है कि भाग देना। तो हमने फोर्टीन से भाग दिया और हम लिखेंगे दोनों पक्षों में चौदह से भाग देने पर। तो यहाँ फोर्टीन से फोर्टीन कट गया और यहाँ पर देखो ऊपर नीचे सात से कटता है, सात या इक्कीस, सात दूनी चौदह, तो y बराबर हो जाएगा तीन बटे दो और ये हमारा आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है और हमें यहाँ पर p का मान ज्ञात करना है। तो p का मान ज्ञात करने का मतलब ये है कि p को अकेला बनाना है। तो सबसे पहले किसे हम दूसरी ओर लेकर जाएंगे, मतलब किसे हम यहाँ से पहले हटाएंगे, तो पहले क्योंकि ये एक पद है यानी ये एक साथ है, तो सत्रह को यहाँ से पहले हम हटाएंगे। तो ये हो जाएगा सिक्स पी यहाँ पर आया ये नाइन यहाँ पर है और ये सत्रह यहाँ से यहाँ जाएगा। अब सत्रह का चिन्ह क्या है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर कुछ नहीं है यानी प्लस है, तो यहाँ पर ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो यानी सत्रह का दाएँ पक्ष में पक्षांतरण करने पर, और ये हो जाएगा सिक्स पी बराबर नाइन माइनस सेवनटीन, नौ से सत्रह माइनस होगा तो क्या होगा, देखो दोनों का जो चिन्ह है वो विपरीत है, नाइन प्लस का है, सत्रह माइनस का है, तो जब विपरीत चिन्ह के होते हैं हमेशा माइनस होता है, और ये आठ आ जाएगा और चिन्ह हमेशा बड़े का आता है, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या है कि हमें यहाँ से सिक्स हटाना है। सिक्स कैसे हटेगा, तो यहाँ पर दोनों पक्षों में हम छः से भाग दे देंगे। क्यों? क्योंकि सिक्स ऊपर था तो हमें नीचे कुछ, नीचे सिक्स लिखना था, नीचे लिखने का मतलब भाग देना होता है, तो दोनों पक्षों में छः से भाग देने पर तो हो जाएगा p is equal to, है ना, छः से छः कट गया, p आ गया, और ये दो से कटेगा, दो चौको आठ, दो तिया छः, तो ये आ जाएगा माइनस फोर अपॉन थ्री, और ये हमारा आंसर आ चुका है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है और यहाँ पर हमें x का मान याद करना है। तो देखो सबसे पहले क्या करेंगे हम, वन को यहाँ से हटाएंगे और फिर थ्री को यहाँ से हटाएंगे। तो वन को कैसे हटाएंगे हम, यहाँ ये प्लस वन है, दूसरी ओर जाएगा तो ये माइनस वन हो जाएगा। तो देखो ये सात बटे पंद्रह अपनी जगह पर है, तो दोनों अपनी जगह पर हैं, दोनों के चिन्ह नहीं बदले, लेकिन एक यहाँ से हटके दूसरी ओर गया है, उसका चिन्ह बदल जाएगा, ठीक है। तो ये है x बटे तीन बराबर, और यहाँ पर कैसे होगा, इसको हल कैसे करेंगे, ये पंद्रह आया, सात में से ये पंद्रह माइनस होगा जब हम यहाँ पर एलसीएम लेंगे, तो ये सात में से पंद्रह गया, ये हुआ माइनस का आठ बटे पंद्रह। यहाँ तक क्लियर है सब कुछ। अच्छा, हमने यहाँ पर क्या किया, एक का दाएं पक्ष में पक्षांतरण किया, ठीक है। तो एक का दाएं पक्ष में पहले पक्षांतरण किया और अब ये सिचुएशन हमारे पास आ गई है। तो तीन यहाँ से कैसे कटेगा, देखो तीन यहाँ नीचे है तो हमें ऊपर लिखना होगा तीन, तभी तो ऊपर से नीचे वाला कटेगा। तो यहाँ पे क्या है कि ऊपर तीन लिखने का मतलब है गुणा करना, है ना। अगर मैं ऊपर तीन लिख रहा हूँ यानी मैं गुणा कर रहा हूँ, और जब नीचे हम कुछ लिखते हैं तो यानी हम भाग दे रहे हैं, तो ये ध्यान रखना। दोनों पक्षों में तीन से गुणा करने पर, तो इससे क्या होगा कि तीन से ये तीन कट जाएगा और ये तीन पचे पंद्रह ऐसे कटेगा।
तो ये x अकेला हो गया है जो कि हमारा मकसद था, और ये आठ बटे पाँच आ गया है और ये हमारा आंसर है। आप चाहो तो इसको भाग देकर भी लिख सकते हो, पाँच कम पाँच, तीन बचा है, ये भी आंसर है, दोनों ही आंसर हैं, ठीक है। ओके, और इसी के साथ ये प्रश्नावली समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ गए होंगे। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist चेक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में वीडियो ज़रूर शेयर करें और इस चैनल को ग्रो करने में मेरी हेल्प करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर।